नमस्ते मैं डॉक्टर गनेश विशेचक्य और वरिश्वेगनिक हूँ जवाल नहीरू कैंसरोस्पुल बोपाल में चार फेबरुरी आनहीं वला है और हर साल हम इस दिवस को एक नया एजेंडा के रूप में लेके आगे बढ़ते हैं और मेरा यह कहना दी है कि आप सबी से चार फेबरुरी क्यों और दो अक्टूबर को गांधी जयनती क्यों पंद्रा अगस को सवतंद्रा दिवसी क्यों हम सवतंद्रे अपने विचारों से हर पल हर से तो अवेर्नेस का प्रोग्राम जो भी होता है वो हर सेकेंड होना ची इंसान को खुद मैं जहां तक हम अपने आपको अवगत करा लें जागूपता के लिए वो जरूरी और सामने समाजिक लोग से जुड़े हुए लोग भी जो है उनको भी जागूप कराना हमारा प्रमधर्म है मैं कहना चाहूँगा आपके इस मीडिया के माध्यम से कि कैंसर की दर बढ़ती जारी है 96 में जब मैंने जोइन के दर चाड़ से पांच पेशन हुआ करते हैं आल वही पेशन एक साल में नौ आजार दस जार के दर में बढ़ गया है और वहों बोलता है कि तमागू का सेवान और बाकी सबसे दो होता है फैट एज अना बहु सारी ऐसी दर फैक्टर्स होता है लेकिन दोजार अठारा में उन्हें डिकलर के कि खान पीन से जो कैंसर होते हो सबसी जादा होता है कि खान पीन का ध्यान रखें खासकर हमें सोय बेना हुआ प्रोडेक्ट निकला हुआ यूस करना चाहिए जैनिस्ट्री राइट जीन होते है नोड़ाओ प्रोटीन मात्रा बहुत है लेकिन उससे नुपसान हो रहा है तो कोई फैदा नहीं जिम में जाने वाले बच्चे इ प्रोटीन के रूट में और वो मेरे हम पर इंफंटलिटी रिपोर्ट विए और कैंसर बिलिंपऊर कैंसर की इसलिए लेवल को बड़ा देता है ऐसी जित्ते बार खाने को बारबार गरम करके खाएंगे पुथिय बार आइक्टो आक्सिन और नाइटोस मांस कंपोंड जो कि दोनों ही लीच आउट होते हैं, और यह हमें खाने का स्वाथ बढ़ा देता है, लेकिन बढ़ाने के साथ हमारे शरीर में लिपिड प्रॉक्सरेस की मातरा बढ़ जाती है, जिसके फल्सरों फ्री रेडिकल डबलब होना चलू हो जाते हैं, अल्टिमेटली हमारा जो इम्म जवान बच्चों से मैं अरूद करता हूं कि दुबारा गरम करके खाना नहीं खाये, चाइनीज खाना जिसमें अमुनो सोटिम ग्लुटमेट होता है, अजिनो मोट होता है, उसका भाहिशकार करें, उसका सीवन ना करें, जिते भी फास्फुल कॉर्ण मेरा रिक्वेस्ट ह जिससे बच्चों को होने वाली ब्लेट कैंसर, गैस्टिक्टिवर, इंफर्टिटी का शिकैत ना हो, साथ में तंक अपड़े भी नहीं परें, व्यूच्व का 2015 का रिक्लेरेशन है, बहुत अच्छा साइंटिस ने रिक्लेर कि हैं, कि तंक अपड़ों से भी कैंसर हो सकता ह तो तंक अपड़ों का भी ओपियों के ज़्यादा ना करें, कम से कम तीन से दो गंटे, चार गंटे इसको पहने, बाद में अपने शरीर में लूज कर लें, कोई भी सौफ कपड़ा है, उसको धारन कर लें, और कोशिश करें कि खाने को दुबारा जरम करके, कभी नम खाए और दूद वाली चाय का सेवन बंद कर दें, तो बहुत अच्छा है, वीट भी प्रोडेक्ट बहुत हानिकारोग हो रहा है, तो मेरा रिक्वेस्टरी एक्स्परिमेंटल है, और मेरे जिन जिन पेशन को, जिनको कैंसर इंडूस्ट रेडियो तरपी की मतभी इंडूस्ट हो गया है, उनको अपने स्टॉप किया तो उनका शुगर लेवल कंड्रोल हो गया, तो चार विरो ही नहीं, हमें हर चार सेकेंड आपने आपको खुद और दूसरों को भी जागूर कराने का प्रण लेना चाहिए, और ये दाइत्व होता है हम सबका, ये हम सुसाइटी के हि झाल